Hello everyone, welcome back to my channel. मैं AADYA KAUSHIK आप सभी का वेलकम करती हूँ अपने यूट्यूब चैनल पे। आज मैं शेयर करने वाली हूँ आप सभी के साथ अपने बेबी का छठी ब्लॉग। तो यहाँ पे मैं नहा के रेडी थी, मेरी बेबी भी नहा करके रेडी थी और ये बाल काटने वाले नाई आए हुए थे जो हमारा पाँव, पहले हमारा नेल्स कट हुआ था, उसके बाद फिर हमारे पाँव कलर हुए थे। तो ये रिचुअल्स होता है, ये कराना ज़रूरी होता है। या मेरी बेबी को बिल्कुल भी नहीं पसंद आ रहा है ये, बट फिर भी ये रिचुअल्स ये कराना था, वो बहुत ही रो रही थी, फिर मैंने उसे चुप कराया। उसके बाद फिर ये आपको बलून्स दिख रहे हैं, तो ये भैया भाभी और रवि ने लाया था और उनका प्लानिंग था कि डेकोरेशन करवाना है, बट वो करवा नहीं पाए तो खुद से ही उन्होंने किया, जो कि बहुत ही दिल से और प्यार से किया था और बहुत ही अच्छा लग रहा था। और हम लोग हॉस्पिटल में थे तो ऑब्वियस सी बात है, इतना कुछ करना अलाउड था भी नहीं वहाँ पे। यहाँ पे बाबू के दादाजी आए हैं, दादी, बड़ी मम्मी, बड़े पापा, उसके भाई, जीजा जी, दीदी सब लोग आए हैं। फुल फैमिली हम लोग इकट्ठे हुए थे, बहुत ही मज़ा आया। और यहाँ पे उसके दादाजी बहुत खुश हैं, फर्स्ट टाइम उन्होंने देखा था। यहाँ पे उसकी दादी ने फर्स्ट टाइम देखा और सब मम्मी गोदी में लेकर के बैठी है बाबू को और यहाँ पे सब देख रहे हैं, बातें कर रहे हैं, हंसी मजाक चल रही है। उसके बाद रिचुअल्स स्टार्ट होगा। अभी यहाँ बाबू दादी की गोदी में है, जो कि बहुत ही प्यारी लग रही है। उसके बाद रिचुअल्स स्टार्ट हो चुका है यहाँ पे और यहाँ पे दीदी बना रही है काजल। तो ये वाला रस्म दीदी ने स्टार्ट, दीदी ने किया, सॉरी स्टार्ट नहीं किया, दीदी ने किया। और उसके बाद फिर यहाँ पे मेरी बाबू रेडी हो चुकी है और रेडी होकर के बहुत ही प्यारी लग रही है। यहाँ पे मामा बेटा दोनों पहने हैं येलो येलो। तो हम दोनों ने जो ड्रेस पहना है वो पापा जी लेकर के आए हुए थे। और उसके बाद मम्मी जी यहाँ पे सिंदूर लगा रही हैं। तो मैं आप लोगों को बता दूं कि ये छठी का जो रिचुअल्स जो भी होता है वो मुझे इतना नहीं पता, क्योंकि मैंने फ़र्स्ट टाइम ये एक्सपीरियंस लिया है और मैंने इससे पहले किसी का देखा भी नहीं, मैंने बस वीडियोस देखे थे। तो बट वीडियोस में सबके अलग-अलग तरीके से होते हैं, तो इसलिए मुझे इतना अच्छे से पता नहीं। मुझे जैसे जैसे बोला गया वो सब मैंने किया। यहाँ मम्मी जी तैयारी कर रही हैं पूजा स्टार्ट करने की, तो वो टीका लगा रही थी बी एन पे। यहाँ पे मुझे खोइछा दे रही हैं और खोइछा देने के बाद फिर पूजा स्टार्ट होता है। आ, यहाँ पे बाबू बहुत ज़्यादा रो रही थी, पता नहीं उसने न्यू ड्रेस पहना था या क्या हुआ था, बहुत ही उसे इरिटेशन फील हो रहा था या फिर क्या, बहुत रो रही थी वो। और ये पूजा जब तक हुआ तब तक वो रोती रही, रोती रही, बहुत रो रही थी। साउंड मैंने रियल वाला म्यूट करके रखा है क्योंकि बहुत ही शोर शराबा हो रहा था, ऐसे भी आप लोगों को कुछ समझ में आने वाला था नहीं, तो इसलिए मैंने रियल साउंड म्यूट कर दिया। यहाँ पे पूजा हो रहा है तो मुझे बैठने में, झुकने में बहुत ही प्रॉब्लम हो रही थी क्योंकि मेरा सी सेक्शन करके बेबी हुआ है, बट फिर भी मैंने किया और बहुत अच्छे से सब हो गया था, बहुत अच्छा लग रहा था। एंड मैं एक और चीज़ बोलना चाहूँगी, thanks to Ravi and भाभी, क्योंकि उन दोनों के वजह से ही ये वीडियो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर पा रही हूँ, क्योंकि ये जो भी क्लिप है, कुछ क्लिप रवि ने बनाया है, कुछ क्लिप भाभी ने बनाया है। तो इस वजह से मैं आप लोगों के साथ आज ये वीडियो शेयर कर पा रही हूँ। यहाँ देखो बाबू रो रो करके बुरा हाल हो गया था, पूरा रेड हो गई थी। फिर मैंने उसे चुप कराया, उसके बाद ये रिचुअल्स होता है थाली पीटने का, जो कि बाबू की बुआ ने किया और सब बहुत खुश थे, सब क्लैप कर रहे थे। फिर मेरे बेबी को बहुत सारे ब्लेसिंग्स मिले और इसके साथ साथ इस ब्लॉग को मैं करती हूँ यहीं पे एंड। और अगर आप लोगों को अच्छा लगे तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। Thank you so much everyone.